नमस्कार, मैं वेद प्रकाश आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। आज जानेंगे रिटेल स्टोर के बारे में, कैसे रिटेल स्टोर मैनेज होते हैं। आज दुनिया भर में इतने बड़े बड़े रिटेल स्टोर हैं, Big Bazaar, Reliance Fresh, Walmart, D Mart, 99 store, Big 99, ये सारे स्टोर कैसे मैनेज होते हैं, इन सारी चीज़ों को डिस्कस करूँगा इस वीडियो में। आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं, गारंटी देता हूँ आपको इसमें सारी चीज़ें समझ में आएँगी। वीडियो पे बने रहिएगा, चैनल को करिएगा सब्सक्राइब और इसी एनर्जी के साथ नया नया कंटेंट, तो चैनल को करिएगा सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। दोस्तों आज जानेंगे हम कैसे D Mart, Vishal Mega Mart, Big Bazaar, ये सारे इतने बड़े स्टोर को मैनेज करते हैं। यानी कि आप जानते हैं भैया, इनके हर एक एम्प्लॉय को पता है कौन सा प्रोडक्ट कहाँ पे रखा है। इवन इनकी जो मशीनरीज हैं, कंप्यूटर सिस्टम है, हर एक कंप्यूटर को ये पता है कि कौन सा प्रोडक्ट किस सेल्फ में रखा है, कौन सा प्रोडक्ट किस रैक में रखा है और कौन से प्रोडक्ट के लिए मुझे किस रास्ते से होके जाना है तो मुझे नज़दीक पड़ेगा। इवन ये सारे डाटा कंप्यूटर में फीड होते हैं। तो आइए चलते हैं, जानते हैं उस प्रोसेस के बारे में, उस मैनेजमेंट के बारे में कि क्या-क्या चैन होती है। सबसे पहले हम जानेंगे इस पूरे चैन सिस्टम के बारे में, कैसे ये मॉडल वर्क करता है। एक रिटेल स्टोर चलाने के लिए हमें कौन सा मॉडल फॉलो करना चाहिए, आइए जानते हैं। सबसे पहले नंबर पे यहाँ पे बात करेंगे हम create a record of all product, यानी कि अपने आपको अपने स्टोर में जितने भी प्रोडक्ट हैं सबका एक रिकॉर्ड मेंटेन करना है। अब वो रिकॉर्ड में क्या-क्या चीजें आती हैं, सबसे पहले यहाँ पे आपको प्रोडक्ट नेम रखना है, प्रोडक्ट का स्टॉक कीपिंग यूनिट रखना है, ब्रांड क्या है प्रोडक्ट का, variables such as retail price, product category, lot number, location and expiry date, vendor and vendor SKU, wholesale cost क्या है उस प्रोडक्ट की, मिनिमम रीऑर्डर अमाउंट क्या है, economic order quantity, re inventory on hand, reorder lead time. ये सारे पॉइंट जिनके थ्रू अपने रिटेल के प्रोडक्ट को मैनेज कर सकते हैं। इन सारे पॉइंट को समझो, प्रोडक्ट का नाम क्या है, उसका ब्रांड क्या है, कौन सी कंपनी का प्रोडक्ट है, कितने में खरीद हुई, कितना होलसेल रेट में पड़ा, हम कितने में बेच रहे हैं, रीऑर्डर कितने में हो रहा है, प्रॉफिट कितने का जनरेट हो रहा है, कहाँ पे ये प्रोडक्ट रखा हुआ है, किस सेल्फ में ये प्रोडक्ट रखा हुआ है और इस प्रोडक्ट की बिक्री कितनी है। ये सारे रिकॉर्ड हमें अपने सिस्टम में मेंटेन करना है। हमारे प्रोडक्ट के आते ही, जैसे ही कंपनी से ये प्रोडक्ट हमारे रिटेल स्टोर में पहुँचता है तो हमें ये सारे रिकॉर्ड की जरूरत पड़ती है और ये सारे रिकॉर्ड मेंटेन करना पड़ेगा। ये फर्स्ट स्टेप है। सेकंड स्टेप पे बात करते हैं दोस्तों। Second point, identify stock location. आज की डेट में दुनिया भर में जितने भी बड़े-बड़े स्टोर हैं, हमको पता है कि वो स्टोर किस तरह से मैनेज करते हैं। अगर आपका छोटा स्टोर है, छोटी दुकान है, तो आप बिल्कुल मैनेज कर सकते हैं बिना मशीन के, बिना सॉफ्टवेयर के। लेकिन अगर आपका एक बड़ा वेयर हाउस है, बड़ा स्टोर है, बड़ा रिटेल स्टोर है, 2000 स्क्वायर फीट में बना एक बड़ा रिटेल स्टोर है, अब आपको पता ही नहीं कि कौन सा प्रोडक्ट कहाँ पे रखा है, ये सारे रिकॉर्ड आपकी मशीनरीज करेंगी, ये सारे रिकॉर्ड आपकी मशीन मेंटेन करेंगी, कौन सा प्रोडक्ट कहाँ पे रखा हुआ है। और ये लोकेशन जानने के लिए हमको अपने सिस्टम में चीज़ें मैनेज करनी पड़ेगी। हमको जब रिटेल स्टोर बनवाएंगे तो हमें पूरे काउंटर नंबर रखने होंगे, उस काउंटर नंबर के हिसाब से हमें अपने सिस्टम में एंट्री करना होगा कि इस प्रोडक्ट का प्लेस यही रहेगा और हमेशा ये प्लेस है। हालांकि प्लेस चेंज होते रहती हैं कि कुछ ब्रांड हमको कहीं और रख-, रखना है और इस ब्रांड को हमें यहाँ पे रखना है, तो हमको पूरे काउंटर की रिकॉर्ड अपने सिस्टम में रहेगी, जिसमें हम ये जान पाएंगे कि ये प्रोडक्ट यहाँ पे रखा हुआ है। अगला पॉइंट है do regular and accurate stock count. दोस्तों हमारे स्टोर में कई प्रोडक्ट गुम जाते हैं, कुछ प्रोडक्ट खराब हो जाते हैं, कुछ प्रोडक्ट चोरी भी हो जाते हैं, तो उन सब का रिकॉर्ड हमें अपने सिस्टम पे मेंटेन करना होगा, तभी हमें एक्यूरेट चीज़ें पता चलेंगी। क्योंकि कुछ प्रोडक्ट चोरी हुए, जो प्रोडक्ट चोरी होकर चले गए तो उनका हिसाब हमारे पास नहीं रहेगा, और कुछ प्रोडक्ट खराब हो गए, एक्सपायरी हो गए, तो हमारे सिस्टम को अगर वो पता नहीं रहेगा तो आपकी जो गणना है, आपका जो कैलकुलेशन है, वो आगे जाके मिस्टेक करेगा, गड़बड़ होगा। इसलिए रोज़ आप सारी चीज़ों को चेक करवाएं और उसके बाद आप डेली बेस में पता करें कि कितना सामान चोरी हो गया, कितना सामान ख़राब हो गया, कितना सामान बचा हुआ है। हमारा अगला point, combine sales with data inventory. हमें ये पता होना चाहिए कि कौन सा प्रोडक्ट बार-बार ऑर्डर हो रहा है, कौन सा प्रोडक्ट कितने महीने में कितनी ज़्यादा बार सेल हुआ है, और उस प्रोडक्ट के ख़त्म होते ही वो प्रोडक्ट ऑर्डर होना हो जाना चाहिए और हमारे स्टोर पे आ जाना चाहिए। यानी कि हमें इन चीज़ों का रिकॉर्ड अपने सॉफ्टवेयर में रखना होगा, देखना होगा कि कौन सा प्रोडक्ट ज़्यादा बिक रहा है, कौन सा प्रोडक्ट कितना बिक रहा है। उस हिसाब से हमको ये चेक करना है कि इस प्रोडक्ट की ज़्यादा बिक्री है और ये हमारे स्टॉक में, ये हमारे स्टोर पे जल्दी आ जाना चाहिए। तो ये एक प्रोडक्ट नहीं, यहाँ पे बहुत सारे प्रोडक्ट हो सकते हैं। तो इनकी लिस्ट आप वीकली बनाएं, चेक करते रहें कि कौन सा प्रोडक्ट खत्म होने वाला है और कौन सा प्रोडक्ट हमें फिर से ऑर्डर करना है और मंगाना है। हमारा अगला point, create a purchasing process. Create a purchasing process. अब यहाँ पे आपको परचेसिंग प्रोसेस बनाना है, यानी कि आपने जो प्रोडक्ट खरीदते हैं, आप जहां से प्रोडक्ट लेके आ रहे हैं, चाहे वो मैन्युफैक्चरिंग कंपनी हो, चाहे होलसेलर हो, चाहे कोई डिस्ट्रीब्यूटर हो, उससे आपने टाइप किया है तो उसको आप टाइम पे कॉल करिए। अगर आपके पास इसकी लिस्ट जारी हो चुकी है कि कौन से प्रोडक्ट खत्म हो गए हैं, कौन से प्रोडक्ट बिक चुके हैं, कौन से प्रोडक्ट बिकने वाले हैं या खत्म होने वाले हैं, उन सारी चीज़ों की लिस्ट आपका सिस्टम ऑटोमेटिकली जनरेट करेगा और वो लिस्ट आप प्रिंट करके तुरंत उन प्रोडक्ट को ऑर्डर करें, ताकि कभी मौसम भी ख़राब हो गया, कुछ दिक्कतें हो गई तो आपका प्रोडक्ट रुके ना, जल्दी से आप अपने प्रोडक्ट को मंगा लें। इन सारी चीज़ों की लिस्ट तो आपके पास हो ही जाएगी कि भाई कौन सा प्रोडक्ट बिकने वाला है, कौन सा प्रोडक्ट जो है जल्दी खत्म हो जाएगा, ये एक्सपायरी प्रोडक्ट है, ये ख़राब हो जाएगा, इसको फिर से मंगाना है। इन सारी चीज़ों की लिस्ट आप तैयार करते रहें। ये सारा काम आपका टीम जो है करती रहेगी और ऐसे करके आप परचेसिंग प्रोसेस क्रिएट कर सकते हैं, जिसमें आपको आपके होलसेलर को फ़ोन करना है, आपके मैन्युफैक्चरर को कॉल करना है कि भाई ये प्रोडक्ट भेजवाओ। अगर बड़े लेवल पे आपका शॉप है, बिग बाजार, वॉलमार्ट लेवल का, तो आप सीधे कंपनियों से प्रोडक्ट उठा सकते हैं। अगर आपका छोटा स्टोर है तो आप होलसेलर को पकड़ सकते हैं, किसी डिस्ट्रीब्यूटर को पकड़ सकते हैं, क्योंकि मैन्युफैक्चरिंग यार आपको बहुत छोटी क्वांटिटी में सामान नहीं देगी, बिग क्वांटिटी में सामान भेजती है। तो आप अगर बड़े लेवल पे काम कर रहे हैं तो आप उनसे ज़रूर टाइप करें, मैन्युफैक्चरिंग से आप कॉन्टेक्ट कर लें अलग अलग मैन्युफैक्चरर, ताकि आपको वो प्रोडक्ट पहुंचाते रहें। अगला जो पॉइंट है वो है मार्केट डाउन एंड प्रमोशंस। आप अपने प्रोडक्ट का प्रमोशंस करना होगा। कब? जब आपकी प्रोडक्ट की बिक्री नहीं हो रही है, जब आपके स्टोर में बिक्री कम है, लोग नहीं आ रहे हैं, तो आपको अपने यहाँ पे कुछ प्रमोशंस चलाने पड़ेंगे। मार्केट डाउन चल रहा है, जिसके कारण कुछ ऐसे प्रमोशन आप चलाएँ जो एक्सपायरी प्रोडक्ट आने वाले हैं, जो प्रोडक्ट खराब होने वाले हैं, उनको जल्दी बेचो, उनको डबल बेचो, कम रेट में बेचो, फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट दो। जो प्रोडक्ट कम बिक रहा है, जो बहुत टाइम से रखा हुआ है, बिक ही नहीं रहा, उस पर आप अच्छा खासा डिस्काउंट लगा दो, उसको फ्री में दे दो। फ्री में यानी कि आप अगर कह दो कि भाई आप पाँच हज़ार की शॉपिंग कर रहे हो तो मैं यहाँ पे ये प्रोडक्ट फ्री दे रहा हूँ। जो प्रोडक्ट बिक नहीं रहा है, जो आपने ला के रख लिया है और वो बिक्री नहीं हो रही है, वो ख़राब हो जाएगा कुछ दिन में, उसको फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट दें, या तो उसको आप किसी ऑफर में चलाएं, या तो आप उसको फ्री कर सकते हैं कि भाई इतने की खरीदी पे ये प्रोडक्ट फ्री। इस तरह से आपको एक मार्केट डाउन बनाना पड़ेगा और प्रोडक्ट को कुछ प्रमोशन करना पड़ेगा। प्रमोट करते रहिए हर डे कुछ नया, क्योंकि लोग क्या होते हैं ना, एक प्रोडक्ट सात सौ रुपये का है और आप उसको कहते हैं कि भाई ये सात सौ का है, फिर आप उसमें कोई फ्री वाली चीज़ लगा देते हैं, यानी कि आप उसमें चालीस रुपये का मंजन ऐड कर दिया। अब वो चालीस रुपये का मंजन जब आपने ऐड किया तो आप उसको सात सौ चालीस में बेचेंगे ना, तो लोग उसे खरीद के लेके जाएंगे क्योंकि उसमें मंजन फ्री है। तो ये टेक्निक बहुत पुरानी है पर चल रही है। तो ऐसे करके नए नए प्रमोशंस, नए नए कूपन कोड, डिजिटली रूप से आप स्टोर को प्रमोट करें, फेसबुक में पेज बनाएं, सोशल मार्केटिंग, सोशल मीडिया का यूज़ करें अपने स्टोर को मैनेज करने के लिए, प्रमोशंस करने के लिए। तो दोस्तों यहाँ पे कोई इतना बड़ा रॉकेट साइंस नहीं है, लेकिन अगर आप इसे सही तरीके से करेंगे तो आप इसमें ज़रूर आगे बढ़ेंगे। इन चीज़ों को समझो जो मैंने बताया, और इसके बाद आपको खुद पता है कि भाई कैसे सारी चीज़ें मैनेज होती हैं वन बाय वन। अगर इसको हम इन डिटेल समझें तो आपको मैं एक बार बताना चाहूँगा, आपके बड़े स्टोर में जितने भी प्रोडक्ट हैं सब कुछ आपके सॉफ्टवेयर में रहेंगे, सारी चीज़ों का लिस्ट, सारी चीज़ों का रिकॉर्ड आपके सॉफ्टवेयर में रहेगा। अब भाई इतने सारे प्रोडक्ट हैं ग्रॉसरी में, तो ये आप अकेले बैठ के तो करने वाले नहीं हैं। इसके लिए एक प्रॉपर टीम बैठानी पड़ेगी, प्रॉपर लड़के बैठाने पड़ेंगे जिनको ट्रेनिंग दे के आपको सारे प्रोडक्ट को रिकॉर्ड मेंटेन करना है। अब भाई देखो यहाँ पे भाई आपको आपके एम्प्लॉय पे भी भरोसा करना पड़ेगा, क्योंकि एम्प्लॉय अगर गलत स्टॉक एंट्री कर दिया और फिर वो प्रोडक्ट गायब हो सकता है। तो इन चीज़ों को आपको समझना पड़ेगा। इसके लिए एक अलग टीम बैठाइए कि सारी चीज़ें चेक करें वो। और अगर आपके दस पंद्रह स्टोर हैं तो हर एक स्टोर को मैनेज कैसे करेंगे? तो यही सब चीज़ें आज के डेट में सब मशीनें करती हैं। हालांकि मैं ये नहीं कहता कि स्टोर में चोरी नहीं होती है, भैया बहुत चोरी होती है, सामान ख़राब होता है, डैमेज होता है, एक्सपायरी होते हैं, तो उनके सबके प्लान बनाए जाते हैं यार। जो एक्सपायरी प्रोडक्ट होने वाले होते हैं उनको जल्दी सेल करने के लिए हमें प्रोडक्ट को फर्स्ट काउंटर पे रखना पड़ता है एंट्री करते ही, ताकि जहाँ पे लोग बिलिंग करा रहे हैं वहाँ पे दिख जाए कि भैया एक माजा खरीदने पे एक माजा फ्री, एक कोका कोला खरीदने पे एक कोका कोला फ्री। क्यों? क्योंकि वो भाई एक दो चार महीने बाद ख़राब हो जाएगा, एक्सपायरी आ गई है उसकी, तो ये प्रोडक्ट बेच दिए जाते हैं। तो इस तरह से प्रोडक्ट को जल्दी बेचने की प्रोसेस की जाती है। अब आप समझो, बहुत सारी स्ट्रेटजी है, बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारा प्लान, बहुत सारा मैनेजमेंट हमें करना पड़ता है हमारे स्टोर में, रिटेल स्टोर में। तो ये पूरा एक चैन इसी तरह वर्क करता है। Inventory सही से मैनेज हो गई, अगर आपकी inventory सही तरीके से अगर आपने मैनेज की तो आप उसमें आगे बढ़ पाएंगे, आपको सही डाटा पता चल पाएगा हमारे स्टोर में कितने प्रोडक्ट बिक रहे हैं, कितना हमारा प्रोडक्ट ख़राब हो रहा है और कितनी चीज़ें हम और बेच पा रहे हैं और क्या हो रहा है हमारे साथ, सारी चीज़ें समझ पाएंगे अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया तो। नीचे रेड कलर का बटन है, सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो को भी लाइक करें। तो वीडियो को करते हैं यहाँ पे ख़त्म। अगली वीडियो में आप कमेंट करके बता देना कौन सा वीडियो आप देखना चाहोगे, आपके मन में क्या डाउट है उस पर वीडियो बनाएंगे। और बस इसी के साथ करता हूँ मैं ख़त्म वीडियो को। मिलते फिर अगली वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।